Press the bell icon on the YouTube app and never.
तो जहाँ तक India की इमेज की बात है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऑफ कोर्स गव गवर्नमेंट की भी, मगर हर सिटीज़न की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो अच्छा अपने आप को दिखा रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। ज़्यादातर पाकिस्तानी क्या बोलते हैं, अरे अंग्रेज़ों ने तो हमारे ऊपर राज करा था, अब हम यहाँ पर आके गंद मचाएँगे। आप मुझे बताएँ ए pakistan के ऊपर राज नहीं करा था, India के ऊपर एक्चुअली राज करा था और India का पार्टीशन हुआ था। तो India के लोग तो ऐसे नहीं सोचते, चलो अंग्रेज़ों ने राज करा था, हम लोग यहाँ पर आके गंद मचाएँगे। तो पूरी सोच में ही खराबी है। पूरी सोच ही गंदी और गलत सोच है। इतनी छोटी सोच, आगे बढ़ने वाली सोच नहीं है, बस मस प्रॉब्लम्स क्रिएट म करने वाली सोच। ब पीछे का बार-बार हिस्ट्री आप देख रहे हैं हिस्ट्री अरे हिस्ट्री को छोड़ो, अपने अभी का देखो, अपने आगे का देखो भई। हिस्ट्री बार-बार देखने से या लोगों को ऊपर इल्ज़ाम लगाने से कोई आपकी अ, प्रेज़ेंट और फ्यूचर फिक्स नहीं हो जाएगा। बहानेबाज़ियाँ कम करें, अपने मुल्क को ठीक करें, अपने बच्चों को अच्छी तर तरबियत दें।
बात नो डाउट क्लियर हो गई थी जब ब्रिटिश पर राज किया था इंडियन ओरिजिन, मतलब यूके के पीएम बने थे, बात रियलिटी इंडियंस ने करके दिखाई है। बीइंग अ पाकिस्तानी uh, मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तानियों की शायद वो ईगो हर्ट हो जाती है बाहर जाकर जब उन्हें छोटा मोटा काम करना पड़ता है।
मुझे ये लगता है कि ऐसा नहीं है कि छोटे-मोटे काम करने से पाकिस्तानी शर्माते हैं क्योंकि छो
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियो में आप देखेंगे पाकिस्तानी पत्रकार Anam Sheikh को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी खूबसूरत लुबना जैदी, जो कि है तो पाकिस्तानी मूल की, पर वो यूके में रहती हैं। और ये दोनों ना सिर्फ बात करेंगी हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में, बल्कि जम के pakistan और पाकिस्तानियों को एक्सपोज करेंगी जो बाहर के देशों में जाके गंद मचाते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
है India के प्राइम मिनिस्टर भी एक ऐसी फैमिली से हैं जिनकी मदर प्राइम मिनिस्टर अपना बेटा बन गया, लेकिन फिर भी वो एक छोटे घर में रहती थी। वो प्राइम मिनिस्टर ना जिसकी आगे ना कोई पीछे, और अब अकेला वो अपने मुल्क को सर्व कर रहा है। आपकी नज़र में पीएम मोदी एक ऐसे लीडर हैं, क्योंकि वो यूके भी काफी दफा विजिट कर चुके हैं और अभी लास्ट जो पीएम थे यूके के वो भी इंडियन ओरिजिन के ही ऋषि सुनक थे, तो क्या लगता है आपको कि पीएम मोदी एक कैसे लीडर हैं?
India और pakistan की पॉलिटिक्स को मैं इतना फ़ॉलो नहीं करती हूँ, मगर वो अच्छे लीडर होंगे तो इसी वजह से अब दोबारा उनको चूज़ करा गया, इलेक्ट करा गया है, अच्छे होंगे तो करा गया है ना। ये कोई अगेन छोटी बात नहीं होती, इतना कॉम्प्लेक्स मुल्क को सँभालना, लोगों को जोड़ के रखना, ऑफ कोर्स हर मुल्क में अ, अलग अ, प्रॉब्लम्स होती हैं, इश्यूज़ होती हैं और हम लोग तो बैठ के जज कर सकते हैं, मगर अगर हम उनकी जगह होते या जो भी चला रहा है मुल्क को, तो इतना आसान नहीं होता है।
तो जहाँ तक India की इमेज की बात है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऑफ कोर्स गव गवर्नमेंट की भी, मगर हर सिटीज़न की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो अच्छा अपने आप को दिखा रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। ज़्यादातर पाकिस्तानी क्या बोलते हैं, अरे अंग्रेज़ों ने तो हमारे ऊपर राज करा था, अब हम यहाँ पर आके गंद मचाएँगे। आप मुझे बताएँ ए pakistan के ऊपर राज नहीं करा था, India के ऊपर एक्चुअली राज करा था और India का पार्टीशन हुआ था। तो India के लोग तो ऐसे नहीं सोचते, चलो अंग्रेज़ों ने राज करा था, हम लोग यहाँ पर आके गंद मचाएँगे। तो पूरी सोच में ही खराबी है। पूरी सोच ही गंदी और गलत सोच है। इतनी छोटी सोच, आगे बढ़ने वाली सोच नहीं है, बस मस प्रॉब्लम्स क्रिएट म करने वाली सोच। ब पीछे का बार-बार हिस्ट्री आप देख रहे हैं हिस्ट्री अरे हिस्ट्री को छोड़ो, अपने अभी का देखो, अपने आगे का देखो भई। हिस्ट्री बार-बार देखने से या लोगों को ऊपर इल्ज़ाम लगाने से कोई आपकी अ, प्रेज़ेंट और फ्यूचर फिक्स नहीं हो जाएगा। बहानेबाज़ियाँ कम करें, अपने मुल्क को ठीक करें, अपने बच्चों को अच्छी तर तरबियत दें।
बात नो डाउट क्लियर हो गई थी जब ब्रिटिश पर राज किया था इंडियन ओरिजिन, मतलब यूके के पीएम बने थे, बात रियलिटी इंडियंस ने करके दिखाई है। बीइंग अ पाकिस्तानी uh, मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तानियों की शायद वो ईगो हर्ट हो जाती है बाहर जाकर जब उन्हें छोटा मोटा काम करना पड़ता है।
मुझे ये लगता है कि ऐसा नहीं है कि छोटे-मोटे काम करने से पाकिस्तानी शर्माते हैं क्योंकि छोटे-मोटे काम ही ज़्यादातर पाकिस्तानी कर रहे हैं। यहाँ पर बड़े-बड़े काम काम कितने पाकिस्तानी कर रहे हैं, इतने तो नहीं कर रहे। बल्कि मैं बोलूँगी India के लोग ज़्यादा क्योंकि उन्होंने पढ़ाई-लिखाई में ध्यान दिया है और अंग्रेज़ों से उन्होंने चीज़ें सीखी हैं, तो वो घुल-मिल गए हैं अंग्रेज़ों के साथ, तो वो फिर आगे बढ़ उनकी सोच आगे और अ, एडवांस हो गई है। मगर क्योंकि जो pakistan के लोग हैं वो घुले-मिले ही नहीं है किसी के साथ, जो चीज़ें सीख सकते थे उन्होंने सीखी नहीं, वही पीछे अपना दिमाग ही उनका माइंडसेट ही वो ऐसा लग रहा है pakistan के किसी गाँव में रह रहे हैं। अबे ऐसे रहना था तो वहीं जाके रह वहीं रहो ना फिर यहाँ क्यों आए हो पाक यूके? एंड पाकिस्तानियों में ये है कि शॉर्टकट लेते हैं। पैसे जल्दी कमाने जल्दी कमाने, मेहनत करनी नहीं है, पढ़ाई करनी नहीं है।
हम्म।
अ, आपको जॉब नहीं मिली, अरे इसकी गलती थी। अम, ये नहीं हुआ उसकी गलती थी। मेहनत करनी नहीं, शॉर्टकट पैसे मिल जाएँ, इल्लीगल तरीके से मिले या अ, आपका आपका नाम बदनाम हो, आपको हो सकता है जेल जाना हो, वो किसी को ये ना एक ये होती है बेग़ैरती या बेशर्मी। अम, फिर वो घूम फिर के वो बात आ जाती है कि बेइज़्ज़ती उन लोगों की होती है जिनकी कोई इज़्ज़त हो। जब आपकी कोई इज़्ज़त आपको महसूस ही नहीं हो रही है, आपको बेशर्मों की तरह आप हरकतें कर रहे हैं। अगेन अच्छे भी पाकिस्तानी बार-बार याद लोगों को दिग दिलाना पड़ता है कि भाई अच्छे भी पाकिस्तानी हैं, मगर मैं जितना भी बोलूँ, लोग थोड़ी यकीन करेंगे क्योंकि जब न्यूज़ सुनेंगे, पढ़ेंगे, देखेंगे यार, ये तो दोबारा ये पाकिस्तानी यार ये तो दोबारा पाकिस्तानी आ गया न्यूज़ में। ये देखो दोबारा आ गया। अब हम कितना रोकेंगे, कितना लोगों को मना करेंगे? अब हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा ना भई कुछ गड़बड़ है, कुछ प्रॉब्लम है, सोसाइटी में है कोई प्रॉब्लम। अब अब ज़्यादातर लोग क्या बोल रहे हैं अम, pakistan पूरा करप्ट मुल्क है, टेरर ओसामा बिन लादेन भी वहीं से निकला था, टेररिज़्म से लिंक है और अम, अनफॉर्चुनेटली कुछ लोग अब मज़हब को लेके वो कर रहे हैं कि हो सकता है मज़हब में मैं नहीं बोल रही ये दूसरे लोगों का सोचना है कि हो सकता है क्या मज़हब में ऐसा है कि इनको सिखाया जाता है कि घुले-मिले ना लोगों के साथ या ऐसे, तो मुझे बार-बार बोलना पड़ता है नहीं, नहीं मज़हब में नहीं है, ये खुद ये लोग खुद ज़िम्मेदार हैं अपनी हरकतों के क्योंकि अच्छे भी तो मुसलमान होते हैं ना, अच्छे भी तो पाकिस्तानी होते हैं।
तो वो लोग ऐसे फिर हर इंसान की नहीं गंद मचा रहा, मगर क्योंकि ज़्यादातर क्वांटिटी गंद मचा रही है, अब दूसरे लोगों दूसरी चीज़ों पे भी अब सवाल उठाना शुरू कर लिया कि ऐसा क्या मसला है?
अब मैम अगर मज़हब की बात करें तो सबसे बड़ी मिसाल जो है वो ये है ईरान और अफ़गानिस्तान, जो कि आज पूरी दुनिया में अपने मज़हब को लेके, इस्लाम को लेके डंका बजा रहे हैं। और देखें ना अभी तो लास्ट ईरान की सबसे बड़ी मिसाल थी जहाँ सारे मुस्लिम कंट्री साइड थे, वहाँ ईरान सबसे पहले खड़ा था मुसलमानों के हक में। और हर दफ़ा हमने देखा ईरान ने मुसलमानों की एक बड़ी मिसाल कायम की बड़े ही खूबसूरत तरीके से। सऊदी, दुबई और इन सब ममालिक से हमने देखा है इस तरह की मिसालें आती रहती हैं। लेकिन फिर भी बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तानी ये कहते हैं, क्योंकि मैं वर्किंग करती हूँ बाहर लोगों के बीच जाके सवाल करती हूँ, तो ये ज़्यादातर मुझे सुनने में मिलता है कि सऊदी, ईरान या दुबई या इस तरह के ममालिक जहाँ पर मुसलमान हैं, यहाँ जहाँ से इस्लाम फैला है, आज वो काफिरों से जाके मिल रहे हैं या काफिरों से ट्रेड कर रहे हैं, इसलिए वो सच्चे और असल मुसलमान नहीं है। क्या आप एग्री करती हैं कि काफिरों से ट्रेड करना या फिर नॉन मुस्लिम के साथ लेन देन और अच्छे ताल्लुकात बनाने से इस्लाम को खतरा आता है या फिर हम सच्चे मुसलमान नहीं रहते?
पहली चीज़ मैं ये बोलना चाहती हूँ कि मैं इस्लामिक स्कॉलर नहीं हूँ, इसलिए मैं थोड़ी-सी घबराती हूँ अ, इस टॉपिक ऐसी टॉपिक्स पे बात करने के लिए क्योंकि अनफॉर्चुनेटली कुछ सनकी लोग भी होते हैं कि मैं क्या बोलूँ, उनको क्या समझ में आए क्योंकि जैसे आपको पता है मैं pakistan की पैदाइश नहीं हूँ।
नो डाउट।
मेरी उर्दू अच्छी है मगर उससे इसका मतलब ये नहीं कि मैं जिस तरीके से मैं मेरे दिमाग में बात आ रही है, उस तरीके से मैं बोल पा रही हूँ। तो मैं नहीं चाहती कोई कोई किसी को मिसअंडरस्टैंडिंग हो मेरी किसी बात से। तो पहली चीज़ तो मैं ये बोलना चाहती हूँ, इन केस कोई है जो सुन रहा हो, जो सनकी हो। अम, पहले सबसे ज़रूरी चीज़ मैं ये समझती हूँ कि इंसानों को इंसान समझना चाहिए। अल्लाह ने अगर आप अल्लाह पे ये बिलीव करते हैं, अल्लाह ने हम सबको बनाया हुआ है और ज़्यादातर लोग इस दुनिया में मुसलमान नहीं हैं।
बिल्कुल।
अगर बिलिय हमारी 7, 8, 9 पता नहीं अब क्या बिलियन पॉपुलेशन है, उसमें से ज़्यादातर लोग मुसलमान नहीं हैं। इंसानों को खुदा के लिए इंसान समझें और इस टाइप की बातें और इस टाइप की सोच से फिर ये जाहिलियत फिर आती है ना, ये ये सिखाया गया है, ये आप लोगों को सिखाया जा रहा है स्कूल में कि इससे नहीं मिलो, उससे नहीं मिलो, उससे सिर्फ़ आप लोगों को नुकसान हो रहा है, किसी को नहीं। प्लस आप लोगों का खुद आप लोग अपने मज़हब को भी बदनाम कर रहे हैं, खामख़ाह में। जब मज़हब में कहाँ लिखा है कि ऐसे ही ऐसे ना करो, हो सकता है अगर लिखा हो, अगर मैं माफ़ी माँगती हूँ, मगर मेरी अंडरस्टैंडिंग ये नहीं है कि इस टाइप की नफ़रत सिखाना थोड़ी लिखा होगा अल्लाह ने। अगर अल्लाह ने हम सबको बनाया तो अल्लाह क्यों चाहेंगे कि हम दूसरे लोगों से नफ़रत करें? अगेन इंटरप्रिटेशन पे भी होता है कि डिफरेंट इस्लामिक स्कॉलर्स अलग तरीके से इंटरप्रेट करते हैं कि कुरान में क्या लिखा हुआ है, हदीसों में क्या लिखा हुआ है। तो मैं इसके बारे में अगेन मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहती हूँ, मगर I think कि अगर आप लोग अगर सऊदी अरेबिया भी तो है ना, वो भी तो कर रहा है, वो भी तो ट्रेडिंग कर रहा है, उनको तो कोई मसला नहीं अमेरिका को ऑयल देने में।
हम्म।
तो जब सऊदी अरेबिया जहाँ पर हज हम लोग करते हैं मुसलमान लोग, जब जब सारा इस्लाम वहीं से शुरू हुआ था, जब सऊदी अरेबिया को मसला नहीं है, यूएई को मसला नहीं है, तो बाकी के मुसलमान मुल्क खामख़ा में ऐसा लग रहा है एक्सक्यूज़ेज़ दे रहे हैं। एक्चुअली बात ये है कि जो मुसलमान मुल्क दूसरे लोगों से अम अ, बिज़नेस नहीं करना चाह रहे, वो इस वजह से नहीं है कि वो करना नहीं चाह रहे, वो इस वजह से कोई उनके साथ करना नहीं चाह रहा है बिज़नेस और वो बहाना कर रहे हैं, अरे ये तो काफ़िर है इसलिए हम लोग नहीं करना चाह रहे।
हम्म।
एक्चुअली अ, अगर वो कोई करना चाहेगा आपके साथ तब आप करेंगे ना, दूसरा इंसान करना कहाँ चाह रहा है आपके साथ बिज़नेस। आप लोगों के पास कुछ होगा देने को तब कोई लेगा ना, लेन-देन होता है, लेन-देन होता है। आप लें और आप दें। जब आपके पास देने को कुछ नहीं है, तो लोग करना भी नहीं चाह रहे। प्लस इस टाइप की जब लोग बातें सुनते हैं काफ़िर ये वो, तो लोग खुद ही डर जाते हैं भई हाथ हमने माफ़ करा, हम तो बिज़नेस करना चाह रहे थे, आप ही को फ़ायदा होता मगर क्योंकि आप लोग हमें हमारे बारे में बुरा सोच रहे हैं, हमें इंसान के तौर पे देख ही नहीं रहे हैं, तो ठीक है आप अपने खुश रहें फिर अब हो गया ना pakistan का क्या हाल हुआ है। अब जो लोग pakistan को पैसे दे रहे हैं, pakistan को चलाने में, क्या वो लोग मुस्लिम मुल्क हैं?
हम्म।
वो लोग तो मुस्लिम मुल्क नहीं, तो आपको पैसे लेने में तो कोई मस मस मसला नहीं है।
तो आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Anam Sheikh और लुबना ज़ैदी का ये पूरा डिस्कशन और इनकी बातें आपको काफी पसंद आई होंगी और इसमें बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे आपने देखा एक पाकिस्तानी लड़की जो खुद यूके में रहती है वो pakistan और पाकिस्तानियों के बारे में क्या सोचती है। और लुबना ज़ैदी ने ना सिर्फ pakistan को एक्सपोज किया, जो पाकिस्तानियों की हरकतें हैं जो कि यूरोप जैसी देशों में जाके वहां की जमीन को और वहां के देश को अपने बाप की जागीर समझ लेते हैं, उसको भी जम के एक्सपोज किया। क्योंकि pakistan और पाकिस्तानियों की ये पुरानी आदत है इस्लाम मजहब का ठेकेदार बनना। पाकिस्तानी ये समझते हैं कि पूरी दुनिया का जो इस्लाम है उसका ठेकेदार सिर्फ pakistan ही है। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार और दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.